Hello everyone, welcome back to my channel. पुरुषों में ख़ास तौर पे टोबैको, बीड़ी, पान, गुटखा, मसाला खाने के बाद जो प्रॉब्लम होते हैं, स्पेशली सेक्सुअल लाइफ को लेकर, उनमें प्री मैच्योर इजैकुलेशन की प्रॉब्लम होते हैं, टाइम से पहले डिस्चार्ज हो जाना, नपुंसकता की प्रॉब्लम होते हैं या फिर ढीलापन की प्रॉब्लम होते हैं, स्पेशली टोबैको खाने के बाद। तो ये वीडियो ज़रूर एंड तक आप देखिएगा, क्योंकि इसमें एक मेडिसिन मैं डिस्कस करने वाली हूँ जिसको बोलते हैं caladium. और ये मेडिसिन जो है एक प्लांट किंगडम का मेडिसिन है, यानी कि ये एक हाथी का कान का स्ट्रक्चर का एक लीफ होता है, वैसा दिखता है, उसी से ये दवा बनने हैं। तो ये पुरुष, ये दवाइयाँ मेल एंड फीमेल यानी कि पुरुष और महिला दोनों में काम करता है, बट ये मेडिसिन जो है मेल में स्पेशली सेक्सुअल ऑर्गन पे बहुत अच्छा काम करता है। तो आप पुरुष हैं और आप टोबैको, बीड़ी, पान, गुटखा, मसाला खाते हैं, उसके बाद आपके सेक्सुअल लाइफ डिस्टर्ब है, यानी कि आपको नपुंसकता हो रही है, ढीलापन हो रहे हैं, कड़ापन नहीं होता और आपको नाइटफॉल की समस्या होते हैं, तो इस वीडियो को आप एंड तक देखिए, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बीड़ी, पान, गुटखा, मसाला खाने के बाद कुछ टॉक्सिक जो होते हैं, टॉक्सिक सब्सटेंस जो होते हैं, वो क्या करता है आपके सेल्स में कुछ टॉक्सिक टाइप के जो है चीज़ों को पैदा कर देता है, जिसमें क्या होता है आपको तमाम तरीके के प्रॉब्लम शुरू होने लगता है। तो सबसे पहले मेल के सेक्सुअल ऑर्गन पे बात करेंगे। अब वो जो मेल पुरुष है उसमें क्या होता है कि उसको सेक्सुअल चाहत है, बट जब भी अपने पार्टनर के पास जाता है तो उसका सेक्सुअल ऑर्गन जो होता है, यानी कि उसके प्राइवेट ऑर्गन जो होते हैं वो रिलैक्स्ड हो जाते हैं, उसमें इरेक्शन नहीं होता है। लेकिन नॉर्मली उसको देखेंगे तो सेक्स की चाहत होते हैं। अब ये सारे प्रॉब्लम उसके साथ होते हैं, साथ ही साथ वो सोचता है कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, उसको काफ़ी हेडेक होने लगते हैं। टोबैको, बीड़ी, पान, गुटखा, मसाले खाने वाले को जनरली देखेंगे तो उसको पेट की समस्या होते हैं, साथ ही साथ उसको हेडेक भी होता है। लेकिन इस मेडिसिन में जो हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं मेल के सेक्सुअल ऑर्गन पे, यानी कि मेल जो होता है उसको अंदर से डिज़ायर तो रहता है, लेकिन जब अपने पार्टनर के पास जाता है तो उसकी जो है इरेक्शन नहीं होता है। जनरली क्या होता है, रात में जब वो सोया हुआ रहता है तो उसको इरेक्शन होते हैं, लेकिन अपने पार्टनर के पास जाता है तो इसमें इरेक्शन नहीं होता है। अब ये मेडिसिन जो है not only for sexual organ पे काम करता है, सिर्फ ये ज़रूरी नहीं है कि ये मेडिसिन सेक्सुअल ऑर्गन पे ही काम करता है। साथ ही साथ ये मेडिसिन जो है मेल के पेट में इंडाइजेशन की प्रॉब्लम हो रहे हैं, पुरुष को एसिडिटी हो रहे हैं, ऑब्वियसली टोबैको, बीड़ी, पान, गुटखा, मसाला खाता है तो पेट की समस्या होंगे ही, साथ ही साथ उसको हेडेक हो रहे हैं और मेंटल वीकनेस भी हो रहे हैं। वो सोचने लगता है अरे ऐसा क्यों हो रहा है। मेंटल वीकनेस में चीज़ों को वो भूल जाता है। एक बार कुछ काम किया तो उसको लगता है नहीं ये कंप्लीट नहीं हुआ, मैं फिर वापस जाके चेक करता हूँ, तो इस टाइप को उसको कंप्लेन आने लगता है। यानी कि वो सोचता है अरे मैंने चीज़ों को रखा था कि नहीं रखा था। तो फिर जाके वो चेक करता है, अरे चीज़ों को मैंने जगह पे रखा या नहीं रखा, इस टाइप के उसके साथ सिचुएशन डेवलप करने लगता है। तो टोबैको, बीड़ी, पान, गुटखा, मसाला खाने की वजह से एक टॉक्सिक पदार्थ जो होते हैं वो आपके सेक्सुअल लाइफ पे भी डिस्टर्बेंस लाने लगता है, आपके पेट की समस्या भी होने लगती हैं और सिर दर्द बहुत ज़्यादा उसको होता है। तो ये सारी चीज़ों को ठीक करने के लिए इस वीडियोस में हम लोग जो डिस्कस कर, कर रहे हैं caladium के बारे में। caladium 30 पोटेंसी में बहुत ही इफ़ेक्टिव है। हालांकि ये मेडिसिन जो है आ, फीमेल में भी आ, कुछ सिम्टम्स के पे बहुत अच्छा वर्क करता है। जैसे प्रेगनेंसी में फीमेल को अगर उसके जेनिटल एरिया में इचिंग होता है, वो खुजली होता है प्रेगनेंसी के टाइम पे स्पेशली, तो उसको वो इचिंग करते करते उसको निम्फोमेनिया का कंडीशन डेवलप कर लेता है। निम्फोमेनिया मतलब उसको एक्सेसिव सेक्सुअल चाहत की। तो ज़रूरी नहीं है कि ये दवाइयाँ जो है सिर्फ मेल के लिए है, फीमेल के लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव है। साथ ही साथ ये, ये दवा में जो है पुरुष को क्या होता है कि वो गर्मी के टाइम पे तो पसीना होता है, हर पर्सन को होता है, पर्सपायरेशन होता है, लेकिन उस पर्सन को जो टबैको, बीड़ी, पान, गुटखा, मसाला खाता है और caladium के पेशेंट यानी कि इस दवा के पेशेंट को क्या होगा ना कि उसके स्किन पे जो पसीना निकलेगा वो मीठा मीठा अट्रैक्ट करेगा। मतलब मक्खियों, मक्खियाँ जो होती हैं उसके हाथ पे आके बैठेंगे, अगर हाथ पे पसीना हो रहे हैं या फिर उसके बॉडी पे कहीं पे भी पसीना हो रहे हैं तो उस पर मक्खियाँ आके बैठेंगे, ठीक है। इस टाइप के कंप्लेन इस मेडिसिन में है। अब साथ ही साथ अगर गुटखा खाते हैं, टोबैको खाते हैं, ठीक है, तो इस पेशेंट का लत ख़त्म करने के लिए भी ये दवा बहुत ही इफ़ेक्टिव है, ठीक है। सिम्टम्स मिलते हैं तो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव एंड वर्कफुल है। हालांकि ये मेडिसिन के साथ अकॉर्डिंग टू पेशेंट का जो मेडिसिन के साथ दूसरा मेडिसिन भी दे सकते हैं पेशेंट के सिम्टम्स पे, लेकिन ये मेडिसिन अगर पेशेंट बीड़ी, पान, गुटखा, मसाला कोई भी गुटखा के फॉर्म में ले रहा है या टोबैको च्यू कर रहा है तो बहुत ही इफ़ेक्टिव है और उसको नपुंसकता हो रहे, इम्पोर्टेंस हो रहे हैं, साथ ही साथ उसके सेक्सुअल लाइफ डिस्टर्ब हो रहे हैं, तो वो बहुत ज़्यादा मेंटल प्रेशर में आ जाता है और उसको हेडेक होता है, पेट में कंप्लेन होता है और साथ ही साथ उसको ढकारे आने लगते हैं। तो इस टाइप के ये प्रॉब्लम हो रहे हैं तो बहुत ही इफ़ेक्टिव है caladium 30 पोटेंसी में। अब ये मेडिसिन caladium 30 potency female के लिए भी उतना ही इम्पोर्टेंस है। आ, तो मैंने एक दो सिम्टम्स फीमेल के लिए भी इसमें बताया है। हालांकि स्पेशली मेल पुरुष में ये ये वीडियो में बनाई, इस तरह के पेशेंट काफ़ी मिलते हैं। तो ये टोबैको खाने से इस पर लंग्स में भी डिस्टर्बेंस होते हैं, ठीक है, तो उसमें आस्थमा का भी कंप्लेन होने लगता है मेल पुरुष को। तो आए दिन पेशेंट जो होते हैं, मैं देखती रहती हूँ कि अकॉर्डिंग टू माय एक्सपीरियंस बहुत सारे जो पेशेंट हैं, मुझे बहुत बार अक्सर मिले हैं जो टोबैको च्यूइंग पेशेंट है, यानी कि गुटखा खाने वाले बीड़ी पान गुटखा मसाला खाने वाले जो पेशेंट हैं, उन लोगों को इन तरह, इन तरीके के प्रॉब्लम्स होते हैं, स्पेशली सेक्सुअल लाइफ को लेकर। तो मैंने अच्छा रिजल्ट्स देखा है। हालांकि caladium 30 पोटेंसी में बहुत ही इफ़ेक्टिव है। हाँ, अगर आपके सिम्टम्स और हायर पोटेंसी मांगते हैं, यानी कि आपके जो लक्षण हैं, अगर लगता है कि इसका और भी हायर पोटेंसी होना चाहिए तो वन एम में बहुत अच्छा वर्क करता है। लेकिन मैंने अपने एक्सपीरियंस में देखा थर्टी पोटेंसी में बहुत ही इफेक्टिव है। इसके साथ एक और मेडिसिन ज़रूर देंगे पेशेंट को, ताकि उसके उसके लक्षण अगर मिलते हैं ये मेडिसिन, उसी के साथ सेलेनियम भी बहुत ही इफेक्टिव है according to the symptom. So that's all for today. ये।